असलाम अलेकम वेलकम बैक टू आटिशेफ स्पाइस आज हम नहींगे मैक्सिकन टाकोस तो ये किलो मैंने कीमा ले लिए तीन किसम की मेरे पास बैल पेपर हैं येलो गरीन रिड़ ये एक अनियन है और गैनो एक चमजश एक चमज़ नमक एक चमज़ पाप्रीकाप और्डर और ये सीजनिंग का एक पैक्कट है मेरे पास यह हार शेल टाकोज हैं और यह साफ्ट टाकोज हैं तो आए इसकी फिल्म त्यार करते हैं एक चमा चॉलम वाइल डाल के मैंने पैन को रख लिए तो आप यह सारी सब्सक्राइड कर दूंगे अब साथ ही मैं इसके कीमा चाहिए अब साथ ही मैं इसके यह कीमा चाहिए कर दो तीन मिनट के लिए मैंने कीमा को भी साथ ही इसके फ्राइब का लिए सब्सक्राइब के अब मैं इसमें यह शामल का दूंगी लसन पेस्ट और यह सीजरिंग डाल दूंगे अब आर ज्यान में शामल करूंगी अब आर ज्यान में शामल करूंगी अब आपीका पाउडर नमक सारी चीजों को अच्छी तर हमेक्स कर लूंगी और कवर करने ही तक्रीबन दो तीन मिनट के लिए प्रीमे को हमने कवर करके रखा की तक्रीबन तीन चार मिनट के लिए तो अब फिलंग हमारी त्यार हो गई है तो आप बनाते हैं टाको अब टाको को हम सेंबल करते हैं ये रेडी मिट मैने शेल्स ले लिए किसी दिन मैं आपको दूसरे शेल्स भी आथ से बनाना स्खाऊंगी तो ये बनाना शुरू करते हैं सबसे नीचे मैं ये चीज डालूंगी हलकी हलकी चीज ज्यादा नहीं डालनी इसके अपर मैं ये कीमा डालूंगी गरम ताके चीज मां इमेल्ट हो जाए अपर मैं ये कैबज डालूंगी आप लेटिस भी डाल सकते हैं और कैबज भी अपर मैं ये सालसा डालूंगी और सालसा की रैस्पी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है अब सबसे उपर मैं ये गवाका मॉली डालूंगी और गवाका मॉली की रैस्पी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है वहां जाके आप देख सकते हैं ये टाकोज मारा बन की तियार हो गया है अब मैं ये बोट्स बनाओंगी ये ये भी एक बना के आपको दिखाती हूं पिर बार में सारे बनाते हैं हलके हलकी चीज मैं इसमें भी डालूंगी सेम उसी तरहीं कीमा डालूंगी उपर लैटिस सालसा ग्वाकमूल इसी तरह हम सारे शेल्स बना लेंगे ये सारे टाकोज मैंने बना के त्यार कर ली हैं अमीद है इन्शाला आपको बहुत पसंद आएंगे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए लाइक करें शेर करें कमेट करें और में चैनल को सबस्क्राइब करें अला हाफीज अला हाफीज